तो हेलो एंड वेलकम बैक तो आर चैनल फ्रैंट्स तो जैसे कि आप सब भी लोग चांदते हैं कि एपल फिर से इस बार अपना एका नया आइसम लेकर मार्केट में उतर चुका है दूसरे आपोंस को टक्कर देने के लिए मैं टक्कर की बात क्यों करना क्योंकि एपल एक ऐस और क्या आपको यह लेना चाहिए या नहीं तो चलिए वीडियो में शुरू करते हैं तो फ्रैंट्स सबसे पहले बात करें तो इसकी जो बिल्ट है वह आप स्क्रीम में देख सकते हैं कि यह टाइटेनियम बिल्ट का न्यू आईफून नाच हुआ है यानि कि अगर आप इ सबसे बड़ी प्रॉब्रम है कि वह टूट जाती है पिछले अट्वैल थाटीन जाइवन आइफून में वह नहीं टूट है क्योंकि यह टाइटेनियम बिल्ट का आ चुका है और उसके बाद बात की जाए तो इसमें हमारा प्रसेसर है वह है यह सेम्टी ग्रो यह प्रसेस यह कुछ भी करना चाहते है वह तो बड़े अराम से कर दे को कि इस प्रसेसर में इंटिग्रेटट जीपी यू भी है जो की एक बहुत बड़ी बात है जो कि आईफून में काफी समय के बात चीज़ आ जाया है उसके बाद आपको इसके चार कलर अवेलेबल होगे पहला एक हलका सा ब्लैक मैट होगा और एक जो कर रहा है मुझे इसका नाम नहीं पता लेकिन कोई बात नहीं चलिए बढ़ते हैं हमारे नगले फीचर की तरफ तो और फिर से यहीं देखे टाइटेनियों के बिल्ड और फ्रैंट से एक बात देख एक बात बार करनी है कि इस बार जो हमारा म्यूट करने का बढ़न होता था वह चीज हो चुका है पहले स्लाइटर आता था म्यूट करने के लिए लेकिन हम स्लाइडर की जगा पने बटन दे दिया गया है जिसको आप अपने इस आप से कस्टमाइज भी कर सकते हैं अगर आप इसको थोड़ा से प्रस हैं या सीरी का बटन जावाई स्क्रीन शॉट है सब कोई भी शॉटकट आप इसमें एड़ कर सकते हैं तो और एक मेजर बात प्रेंट्स इसके डिस्प्ले 4K HDR होगी और इसका जो प्रोसेसर है वो रेड प्रेसिंग तक को सपोर्ट करेगा और इसका कैमरा पहले से कई गुना ज्यादा पहत्र हो चुका है इसमें 48 मेगापिक्सल का कैमरा आता है जो कि नेक्स लेवर्ट परफॉर्मस प्राइवाइट कर देगा आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इस फोट वीडियो में कि अगर आप फाइफ एक्स में भी फोटो लेंगे तो विल्कुल बोन एक्दम औरीजिनल यह आएगी आप देख सकते हैं यहाप स्क्रीन के ओपर इन्होंने फाइफ सक्स में कर दिया है लेकिन फोटो के क्वालिटी कितनी बढ़िया है इसको डायरेक्ट यूएसबी टाइप सी थे अपने किसी भी डिवाइस में गनाइक्ट कर सकते हैं पहले क्या होता था कि जो चार्जिंग केवल मिलती थी वह हमको मिलती थी लाइटनिंग केवल जिससे कि डाना ट्रासफर होता ही नहीं था यागी बहुत मुश्किल होता थ लेकिन आप एक मेजर चेंज कर दिया गया है कि आप आइफूड में यूएसबी टाइप सी आएगी और जिसमें भी हमको थंडर बोर्ट का स्पोर्ट मिलेगा जिससे कि आप 4K 90Hz 120Hz तक की जो वीडियो स्ट्रीमिंग होती है वो आउटफुट ले सकते हैं इससे और इसकी बैटरी ये आपको अप्रॉक्स 30 आवर का बैटरी बैकप प्रवाइड कर देगी इसमें और भी काफी सारे बड़िया फीचर डाले हैं और इसके डैनमे के आईलेंड को थोड़ा सा और अप्डेड किया करने की कोशिश करी गई है इसमें आई हुएस 17 का सपोर्ट मिलता है जो कि बड़िया है और जैसे कि आप जानते हैं कि एपल के प्रड़क्टिक से साथ मैच मुझ बहुत बड़िया होता है तो वह भी हमको फीचर बताए गए हैं और इसके डो और विलियर नौच हुआ है एक आईफिन 15 सिंपल और एक आईफिन 15 मिनी पाक यह आप सब देख स लगते हैं कि इस में जो मैंने बोला था एस एटीञ इसमें 16 कोर का जीपियो मिलता है फ्रेंड्स मैं बताओ कि 16 को आप अप सोच रहे होंगा यह क्या कोर क्या होते है फ्रेंड्स परफॉरमस में सबसरी तर डिक रेंड कोर करते हैं क्योंकि वही हमारे CPU की दिल की डड़कन होती है और इसमें 48 मेंगा पिंसल का एक मेंड कैमरा मिलता है ठी एक्स और टेलिसकोप यह पहले भी बता चुका था और भी इसमें बहुत सारे ची फीचर मिलते हैं और इसका प्राइज आपको अरांड वन लैक थर्टी फोर ताउन मिल जाएगा वह जो इसका बेस्ट होगा और यह अवेलेबल हो जाएगा 22 स्टेप टैमबर को हमारे और अल्लें स्टोर पर लेकर अगर आप तो आपको प्री और कर सकते हैं आपको कैसा लगा है आइसें 15 प्रो मैक्स तो हमें कमेंट में बताएं क्योंकि मेरे पास तो अभी इसको फोर्ड करने का प्राइस नहीं है तो आपको फ्राइस वीडियो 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 तक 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 यह अलविदा और हमाने के बहुत बढ़िया न्यूव वीडियो आरे कि जिसमें मैं एक आर जीबी गेमिंग स्पीकर और माइक का तो अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं हमारे चैनल को और बेल ऐकनों ब्रादा दबा दें और बेल ऐकन दबा दें ऐसी और मजदाई वीडियो के लिए तब थैंक्स फूर वाचिंग